प्लेट में निकाल के दिखा दूँ, एक सेकेंड। ये है बटर ग्रे नॉन रोस्टेड ये मेरा बचा हुआ स्टॉक है सारा। ये नॉन रोस्टेड सी दिख रहा है आपको? ये येलो है, थोड़ा सा उसमें थोड़ा मिक्स है। दिख रहा इसमें क्या होता है कि इसमें पानी पकड़ के रखने की जो क्षमता है ना इस क्ले में, उसकी वजह से क्या होता है, इसका बन जाता है गोला। ये पानी छोड़ता नहीं है जल्दी। जैसे कि Nakumatt है। Nakumatt में अगर आप पानी डाल दो तो वो पूरा मिक्स हो जाता है, क्रम्बल हो जाता है, एक अच्छा सा पेस्ट बन जाता है Nakumatt का। लेकिन इसका वैसा नहीं है, ये बहुत चिकना होता है। उसकी वजह से क्या होता है, अगर आप ऐसे क्ले सॉलो करते हो तो पेट में इसका गोला बनने के बहुत चांसेस होते हैं। और उसकी वजह से आगे चल के आपके पेट में डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब होती है और बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। आपको तो पता ही है, बताने की अलग से ज़रूरत भी नहीं, लेकिन फिर भी आप ध्यान रखें, ऐसे क्लेज आप ज़्यादा सॉल्व ना करें बिल्कुल भी। इसी के साथ अगर क्लेज की बात हो ही रही है तो ये है रोस्टेड, ये रोस्टेड बटर ग्रे है। ये भी उसी की तरह है, क्योंकि ये रोस्टेड अगर हुआ, ये रोस्टेड होने की वजह से थोड़ा सा इसमें फ़र्क पड़ जाता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा इसमें फ़र्क पड़ जाता है। ये उस, इससे ज़्यादा थोड़ा सा पानी पकड़ सकता है और इसके, इसी वजह से क्या होता है कि रोस्टेड होने की वजह से ये थोड़ा मिक्स हो जाता है पानी के साथ, तो एक जगह पे ज़्यादा नहीं बैठता कंपैरेटिवली नॉन रोस्टेड से। ओके, इसीलिए आप थोड़ा बहुत इसको सॉल्व कर सकते हो। इसके बाद अगर क्ले, दूसरा क्ले जो है वो है मेरे पास ड्राई फ्रूट। ये क्रम्बल है ड्राई फ्रूट का, ये Nakumatt की तरह ही दिखता है, लेकिन ये है ड्राई फ्रूट। ये मैंने निकाल दिया इसमें। और इससे क्या होता है, ड्राई फ्रूट क्ले जो है ना वो बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे भुना जाता है। जितना जैसे Nakumatt होता है सेम उसी तरीके से ये भुना जाता है। इसकी वजह से क्या होता है, Nakumatt और ड्राई फ्रूट में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, एक ही फ़र्क है टेस्ट का। ये बहुत ज़्यादा कड़वा लगता है Nakumatt के कंपैरिजन से। सो आप इस क्ले को भी इसी क्ले की तरह कंज्यूम कर सकते हैं, राइट। पानी अगर ज़्यादा पी तो ये ज़्यादा हार्मफुल नहीं होता है इसके कंपैरेटिवली और इससे ज़्यादा इसके कंपैरेटिवली। मुल्तानी मिट्टी अगर आप, आपको पता है मुल्तानी मिट्टी नॉन रोस्टेड, मैं तो बहुत दिल से सजेस्ट करूँगी कि भैया वो कभी ना खाए। इसी की बहन और भाई जो भी है तो इसी का है, तो उससे क्या होता है कि वो पेट में बैठ जाती है। पानी पिए या कुछ भी आप करें उससे कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती है, हिंदी में कब्ज़। तो उसकी वजह से आप कितना भी पानी पी लो, आपको आपके डाइजेस्टिव सिस्टम जो ख़राब होनी है वो होनी ही है। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट सकते हो आप वाइट क्ले एक बार थोड़ा कंज्यूम कर सकते हो, लेकिन ऐसे वाले क्लेस आप कंज्यूम ना करें ज़्यादा। ओके, इसके बाद है मेरे पास रेड क्ले। आप रेड क्ले एक बार ट्राई कर सकते हो, रेड क्ले के तो सीधे सीधे ऐसे ऐसे वाले चंक्स मैं मोस्टली यूज़ करती हूँ, जो मुझे बहुत पसंद आते हैं। और इससे ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती है। मैंने कंज्यूम किया हुआ है। मैं, ये मेरे बॉडी टाइप की बात चल रही है। जैसे मैंने पहले भी कहा कि हर किसी का बॉडी टाइप अलग है तो ये मेरा बॉडी टाइप है और इससे क्या होता है कि मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आती। आपको तो पता है मैं रेड क्ले हमेशा क्रिएटिविटी में खाती हूँ क्योंकि मुझे ऐसे ज़्यादा खाना पसंद है तो इससे ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती। इस पर भी आपको बहुत सारा पानी पीना है। पानी पीने के बाद प्रॉब्लम और इशू जो भी आपकी सॉल्व हो सकती है। सकती है मैंने कहा है, होती नहीं है। इसके बाद है स्लेट पेंसिल। स्लेट पेंसिल ऐसी चीज़ है ना कि सबसे ज़्यादा हार्मफुल अगर कोई है क्लेज में तो वो है ये स्लेट पेंसिल्स। मत खाए भैया, मैं तो सजेस्ट करूँगी कोई ना खाए इसे। ये सीमेंट है, लिटरली ये क्या है उसी को पता जो बनाता है। मुझे बिल्कुल बिल्कुल अच्छी नहीं लगती स्लेट पेंसिल आजकल की, क्योंकि टेस्ट ही नहीं आता। पहली वाली स्लेट्स जो थी वाह, वो इतनी अर्धी और इतनी टेस्टी लगती थी। ये इतनी कब की बची हुई मेरे पास, मैं खाती ही नहीं हूँ इसको ज़्यादा। कभी कभार मन किया सारे क्लेस ख़त्म हो गए तो फिर मैं घूम फिर के इस पर आ जाती हूँ, वरना मैं नहीं हाथ लगाती इसे सीधे सीधे। लेकिन हाँ, बहुत सारे लोग इसे क्रंच करते, स्पिट आउट करते तो ज़्यादा अच्छा है, थोड़ा बहुत सॉलो कर ले तो भी ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी पीना है आपको। मतलब मैं तो कहूँगी एक स्लेट पेंसिल अगर खा ले तो आधा लीटर पानी कम से कम, कम से कम आपको पीना है, तब जाके आपके बॉडी में कुछ फ़र्क पड़ेगा, अदरवाइज़ ये हार्मफुल ही ठहरता है। तो ये है clays. Pink clay, white clay exactly same होते हैं नॉन रोस्टेड या फिर सेमी रोस्टेड Nakumatt के बराबर। चौक अगर कोई खा रहा है तो वो भी बेंटॉइट है, बेनो, बेनॉइट है, उसको भी आप ज़्यादा कंज्यूम ना करें भैया, वो भी इतना अच्छा नहीं होता है सॉलो करने के बाद। सारे क्ले वैसे ही होते हैं जो आपकी बॉडी को, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को हार्मफुल करते हैं। कोशिश करें कि ज़्यादा सॉलो ना करें। ये बार बार कहने के पीछे एक ही रीज़न है, क्योंकि जब प्रॉब्लम होने लगती है या हो जाती है उसके बाद फिर कुछ नहीं कर सकते। सो क्योर इज़ बेटर बोलते हैं ना, prevention, cure is better than prevention, तो वो बिल्कुल prevention is better than cure, sorry. तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप पहले ही ध्यान रखिए बाद में तकलीफ़ होने से। और जैसे मैंने हमेशा कहा है कि हर किसी की बॉडी।